नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Amrita's Happy tummy में। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ काड़ा वड़ी की रेसिपी। इस रेसिपी से आप का वड़ी बनाकर रख लीजिए, जब चाहें तब आप काढ़ा पी सकते हैं। बस वड़ी को गर्म पानी में घोला और आपकी काढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा। और अगर आपके पास ये करने का भी टाइम ना हो तो आप सिर्फ वड़ी भी खा लीजिए, आपको इसके सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं आज के क्या हैं इंग्रेडिएंट्स। आज के इंग्रेडिएंट्स के लिए मैंने लिया है एक अदरक मीडियम साइज़ का, आधी बड़ी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक कप गुड़, 20 से 25 पत्तियां तुलसी की, एक मीडियम साइज़ का नींबू, आधी बड़ी चम्मच दालचीनी पाउडर और 10 हरी इलायची। तो यहाँ पे ये सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने ले लिए हैं और अब इनको तैयार कर लेते हैं। तो पहले हम अदरक को छील लेंगे चाकू के सहायता से। चाकू से अदरक छीलने की वजह से इसका जो पील है वो एकदम पतला निकल कर आता है और ये पील भी आप चाय में यूज़ कर सकते हैं। छीलने के बाद अदरक को मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया और इलायची जो हमने ली थी उसको भी मैंने पील कर लिया है, उनके सारे छिलके निकाल लिए हैं। तो अब अदरक और इलायची मिक्सर में डालकर इसको पीस लेंगे। अदरक इलायची पीसने के बाद इसमें एक कप गुड़ डाल लीजिए। गुड़ और तुलसी के पत्ते अभी हमें इस स्टेज पे डालने हैं। तो गुड़ डालने के बाद मैं यहाँ पे तुलसी के पत्ते डाल लूँगी। अब इनको भी हमको पीस लेना है एकदम फाइन पेस्ट में। यहाँ पे पानी का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। गुड़ जो है खुद ही अपना पानी छोड़ देता है, तो ये एकदम अच्छा सा फाइन पेस्ट खुद ही बन जाता है। तो देखिए कितना अच्छा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब ये जो पेस्ट है इसको हम पका लेंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है एक नॉन स्टिक पैन। आप किसी भी बर्तन में बना सकते हैं, पर नॉन स्टिक में थोड़ा इजी रहता है तो क्योंकि वो चिपकता नहीं है। फिर यहाँ पे गैस मीडियम फ्लेम पे रखते हुए मैं इसको थोड़ा सा पका लूँगी। हमको इतनी देर पकाना है कि ये मेल्ट होकर गुड़ जो है थोड़ा सा मेल्ट हो जाए और पतला हो जाए। जैसे ही हमारा गुड़ मेल्ट हो जाएगा इसमें हम डाल लेंगे आधी बड़ी चम्मच दालचीनी पाउडर, आधी बड़ी चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधी बड़ी चम्मच हल्दी पाउडर। इन सबको हम डालकर अच्छी तरह से मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पे ओकेजनली चम्मच चलाते हुए इसको पकाएंगे। तो ये मीडियम फ्लेम पे हम चम्मच चलाते हुए इसको हमें गाढ़ी कंसिस्टेंसी होने तक पकाना है। कम से कम पाँच से छः मिनट आपको इसको पकाना है मीडियम फ्लेम पे। चम्मच चलाते रहिएगा क्योंकि नहीं तो ये जो है चिपकने लगता है। फिर यहाँ पे तीन मिनट पकाने के बाद मैं नींबू जो है उसका छिलका इस पर खस कर डाल रही हूँ। तो नींबू का हमें सिर्फ येलो वाला पार्ट लेना है, इसमें का जो अंदर वाला सफ़ेद पार्ट है वो नहीं लेना है, वो ज़रा कड़वा होता है तो इस वजह से आपकी वड़ी की फ्लेवर ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे पूरा पाँच मिनट मैंने इसको अच्छी तरह से चम्मच चलाते हुए पका लिया है और अब इसको मैं चेक कर लेती हूँ। तो देखिए पानी में मैंने ये डाल लिया है। अब इसको निकाल कर हम चेक कर लेंगे। अगर इसकी गोली फॉर्म हो जाती है तो आपका जो वड़ी वाला मिश्रण है वो परफेक्टली तैयार है। तो यहाँ पे एक अच्छी सी गोली फॉर्म हो रही है, मतलब अभी हम ये वड़ी बना सकते हैं। तो इसमें अब हम बाकी ये इंग्रेडिएंट्स डाल लेते हैं। जो नींबू हमने मीडियम साइज़ का लिया था उसका पूरा जूस हमको इसमें डालना है। तो यहाँ पे मैंने नींबू का जूस डाल लिया और अच्छी तरह से मिक्स किया। मिक्स करने के बाद इसमें आधी बड़ी चम्मच घी डाल लिया है। घी डालने के बाद भी इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो अब जो वड़ी वड़ी का मिश्रण है वो परफेक्टली तैयार हो गया है। गैस को कर लीजिए बंद। अब जिस प्लेट में हम वड़ी बनाने वाले हैं उस पर थोड़ा सा घी डालकर इसको ग्रीस कर लें। फिर आपका जो वड़ी वाला मिश्रण है वो इसमें निकाल लीजिए कम्प्लीटली। जो स्पैचुला पे लगा है वो सब निकाल लीजिए। पहले स्पैचुले की सहायता से फैला लीजिए, फिर उसके बाद अगर हो सके तो हाथ की सहायता से फैला लीजिए। पर अगर आपको हाथ से गर्म लग रहा है तो आप ये चम्मच से भी कर सकते हैं। चम्मच को थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेना है बैक साइड से और इसको फैला लेना है। तो दोनों जिससे भी आपको कन्वीनियंट लगे उस प्रोसेस से आप कर लीजिएगा। तो अब अच्छी तरह से मेरा वड़ी का मिश्रण फैल चुका है। तो इसको थोड़ा सा ठंडा होने दिया मैंने और ठंडा होने के बाद चाकू को ग्रीस कर कर इसकी छोटी-छोटी वड़ियाँ बना ली हैं। तो यहाँ पे परफेक्ट वड़ी बनकर तैयार है। आप इसको किसी भी कंटेनर में रखकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं पूरे साल भर। मैंने लास्ट ईयर बनाया था और ये साल भर बहुत अच्छा रहा है दोस्तों, बिल्कुल फ्लेवर भी चेंज नहीं होता है। फिर जब भी आपका मन करे एक वड़ी ले लीजिए, कप में डालिए, पानी डालिए गरम और आपका काढ़ा बनकर तैयार। तो ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों, यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.